Good afternoon students, I am Preeti computer teacher from Jeevan Jyoti convent school. बेटा आपके चैप्टर फाइव कंप्लीट हो गए हैं, ये आपका चैप्टर नंबर सिक्स है फॉर्मेटिंग दी डॉक्यूमेंट। ठीक है, अब इसमें हम अपने डॉक्यूमेंट को फॉर्मेटिंग करना सीखेंगे। ठीक है, फॉर्मेटिंग मीन्स होता है कि अपने टेक्स्ट को चेंज करना, मीन्स उसका अलाइनमेंट, उसका अलाइनमेंट चेंज करना, उसका कलर चेंज करना, उसका साइज़ चेंज करना, टाइप चेंज करना। ठीक है, तो वो आपका क्या होता है, फॉर्मेटिंग होता है। ठीक है, तो अब आपका देखिए इसमें डिफरेंट टैब्स हैं आपके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। There are various formatting options available in different tabs in Microsoft Word 2010। ठीक है बेटा, देखिए फर्स्ट हम देखेंगे फ़ॉन्ट टाइप को कैसे चेंज करते हैं। फ़ॉन्ट टाइप देखिए, ये आपकी जो लिस्ट है ना, ये आपकी फ़ॉन्ट टाइप की लिस्ट है। ठीक है, ये आपके होम टैब में होती है। होम टैब के अंदर आपका फ़ॉन्ट ग्रुप होता है, उसके अंदर ये सारा होता है बेटा फ़ॉन्ट का। ठीक है, उसका फ़ॉन्ट का टाइप, साइज़, कलर, स्टाइल। ठीक है बेटा, तो फर्स्ट वन आपको क्या करना है, अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, जो भी टेक्स्ट को आपका टाइप चेंज करना है। ठीक है, सेकंड आपको क्या करना है, होम टैब के अंदर फ़ॉन्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, अब उसमें से आपको ये, अ, ड्रॉप डाउन आपकी लिस्ट ओपन होगी, इसमें से आप कोई भी टाइप को सिलेक्ट कर सकते हो, आपका फ़ॉन्ट उसी टाइप में चेंज हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से आप अपने फ़ॉन्ट का साइज़ चेंज कर सकते हो। ठीक है बेटा, ये आपकी देखिए फ़ॉन्ट ग्रुप के अंदर ही साइज़ की लिस्ट होती है। ठीक है, इस ये वाला आपका क्या है फ़ॉन्ट, देखिए इसमें फ़ॉन्ट साइज़ इंक्रीज़ बड़ा है इसमें आपका साइज़, और इसमें आपका फ़ॉन्ट साइज़ छोटा है। ठीक है, तो आप इस लिस्ट में से आप यहाँ क्लिक करके आप अपनी लिस्ट में से अपना कोई भी साइज़ को सिलेक्ट कर सकते हो। ठीक है बेटा, उसी साइज़ का आपका टेक्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका कलर चेंज करना फ़ॉन्ट का, तो वो आपका कैसे होगा, फर्स्ट वन आपको अपना टेक्स्ट को बेटा सेलेक्ट करना है। आफ्टर उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए कलर को सिलेक्ट करना है। आपका देखिए यहाँ पर कलर चेंज हो गया है फ़ॉन्ट का। ठीक है, ये आपकी कलर हैं सारे, तो आप इसमें से कोई भी कलर को सिलेक्ट करके अपना कलर चेंज कर सकती हो। क्लियर है, फर्स्ट वन आपको बेटा अपना सिलेक्ट करना होगा टेक्स्ट को, जो भी आपको फॉर्मेटिंग करना है। ठीक है, उसके बाद वो आपकी फॉर्मेटिंग उसके ऊपर अप्लाई होगी। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका फ़ॉन्ट स्टाइल। फ़ॉन्ट स्टाइल में देखिए आपका एक आता है बोल्ड, एक आता है इटैलिक, एक आता है आपका अंडरलाइन। ठीक है, इसमें आपका क्या होता है, बोल्ड में क्या होगा, आपका टेक्स्ट बोल्ड दिखाई देगा, जैसे कि आपने कोई हेडिंग्स लिखी हैं। ठीक है, उनको आपको अलग से हाईलाइट करना है तो उनको आप बोल्ड कर सकते हो, उनका साइज़ बड़ा कर सकते हो और उनको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स दे सकते हो, तो वो आपका क्या हो जाएगा बेटा, बोल्ड हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से नेक्स्ट आता है आपका इटैलिक। इटैलिक में क्या होता है कि आपका जो टेक्स्ट होता है वो थोड़ा तिरछा हो जाता है। ठीक है, ठीक है, वो आपका होता है इटैलिक। नेक्स्ट आता है आपका अंडरलाइन। अगर आपको अपने टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन लगानी है तो आप अंडरलाइन पे को कर सकते हो अपना फॉन्ट स्टाइल। ठीक है बेटा, नेक्स्ट आता है आपका alignment the text. Alignment text में क्या होता है, आप अपने टेक्स्ट को लेफ्ट कर सकते हो, सेंटर कर सकते हो, राइट कर सकते हो और जस्टिफाई कर सकते हो। ठीक है बेटा, ये आपकी शॉर्टकट कीज दी हुई हैं, ये आपको लर्न करनी है इनमें से। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका, देखिए लेफ्ट अलाइनमेंट में क्या होगा कि आपका जो टेक्स्ट है वो आपने जो टेक्स्ट लिखा हुआ है वो आपका लेफ्ट साइड हो जाएगा। राइट में क्या होगा, वो आपका टेक्स्ट राइट साइड हो जाएगा, ठीक है। सेंटर में आपका जो टेक्स्ट है वो सेंटर में आएगा, ठीक है। और जस्टिफाई में क्या होता है कि वो आपका टेक्स्ट बिल्कुल इक्वल होता है, लेफ्ट से भी राइट से भी, मीन्स अच्छा दिखता है वो जस्टिफाई। देखिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए आपका ये लेफ्ट अलाइनमेंट है, आपका यहाँ पर टेक्स्ट क्या है लेफ्ट में, देखिए यहाँ लेफ्ट से इक्वल आएगा, ठीक है बेटा। तो यहाँ राइट साइड से ये इक्वल नहीं आ रहा है, तो ये आपका लेफ्ट साइड में है सारा टेक्स्ट, ठीक है। सेंटर देखिए, सेंटर अलाइनमेंट में यहाँ देखिए आपका यहाँ पे कोई भी किसी भी तरीके से इक्वल नहीं आ रहा है, ना आगे से ना पीछे से, तो आपका पूरा का पूरा टेक्स्ट ये सेंटर में आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आप देखिए राइट साइड, राइट साइड में देखिए आपका राइट साइड से इक्वल आ रहा है ये सारा, तो ये आपका टेक्स्ट राइट साइड है सारा। अब जस्टिफाई में देखिए बेटा लेफ्ट से भी इक्वल आ रहा है, राइट से भी इक्वल आ रहा है, तो ये आपका क्या है, ये बिल्कुल जस्टिफाई जो होता है वो आपका बहुत अच्छा फॉर्मेटिंग होता है कि मीन्स जब भी आप पैराग्राफ लिखते हो या कोई भी अपना पूरा डॉक्यूमेंट टाइप करते हो तो आप अपने डॉक्यूमेंट को जस्टिफाई करोगे तो वो आपका अच्छा होता है, ठीक है। तो आपका ये जस्टिफाई अलाइनमेंट होता है, क्लियर है बेटा। नेक्स्ट आता है आपका बुलेट्स एंड नंबरिंग। ये क्या होता है बुलेट्स और नंबरिंग, जैसे आप बेटा कोई लिस्ट बना रहे हो, ठीक है, या तो आपकी लिस्ट वो ऑर्डर में है या फिर वो आपकी लिस्ट अनऑर्डर में है, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या यूज़ कर सकते हो, बुलेट्स को और नंबरिंग को। जो आपके बुलेट्स होते हैं वो आपकी अनऑर्डर लिस्ट में यूज़ होते हैं। जैसे आप मान लीजिए फ्रूट्स नेम लिख रहे हो, तो फ्रूट्स नेम में क्या है, अगर मैंगो पहले आ जाए या एप्पल पहले आ जाए, ठीक है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, है तो वो फ्रूट्स ही ना, तो वो आपकी लिस्ट कैसी हो जाएगी बेटा, अनऑर्डर लिस्ट हो जाएगी। तो उसमें हम क्या लगा सकते हैं बेटा, बुलेट्स को लगा सकते हैं। अब नंबरिंग जो होगी वो आपकी ऑर्डर लिस्ट में होगी। ऑर्डर लिस्ट अगर आपको क्रिएट करनी है तो आप उसमें अपना नंबर लिस्ट को लगा सकते हो। नम देखिए ऑर्डर लिस्ट में जैसे मान लीजिए किसी क्लास के बच्चों के रोल नंबर्स आपको एंटर करने हैं, रोल नंबर के साथ आपको उनके नेम लिखनी है, तो रोल नंबर जो बच्चा फाइव पर है वो फाइव पर ही रहेगा, ठीक है, उसको हम सिक्स पे तो नहीं कर सकते ना, तो उसके लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं बेटा, नंबरिंग लिस्ट का यूज़ कर सकते हैं। वो आपकी कैसी लिस्ट होगी, ऑर्डर लिस्ट होगी, क्लियर है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है बेटा, फर्स्ट वन अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा, बुलेट ऑप्शन को यूज़ करना है, paragraph section in the paragraph section, ऐसी नंबरिंग करना है तो टेक्स्ट सेलेक्ट करना है, numbering option in the paragraph section, ठीक है। अब देखिए एक बुलेट लिस्ट होगी, मैंने आपको बताया it create the list in the bulleted style, number list में it create the list is number style and multi level list. Multi level list में क्या होती है, जैसे आपकी नेस्टेड लिस्ट होती है, इसमें आपका लिस्ट ऑर्डर वे में भी आ सकती है और अनऑर्डर वे में भी आ सकती है, ठीक है। तो वो आपकी कौन सी होगी, multi level list. It create the nested list, text can also be display in the form of an order list as well as an unorder list. Clear है बेटा।
नेक्स्ट आता है आपका, देखिए यहाँ पर नंबर लिस्ट है, यहाँ पर वन टू थ्री लिखे हुए हैं बेटा, तो ये आपकी नंबरिंग लिस्ट है। बुलेट लिस्ट है ये, इसमें देखिए आपके डॉट्स आ रहे हैं तो ये आपकी बुलेट लिस्ट है। ये इसमें अगर हम इस लाइन को ऊपर लिख दें या इसको नीचे लिख दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगर हमने यहाँ पर जैसे ये नंबरिंग दे रखी है, अगर हमने सेवन लाइन को फ़र्स्ट नंबर पे लिख दिया तो उससे फ़र्क पड़ सकता है आपके पैराग्राफ पर, आपके डॉक्यूमेंट पर, ठीक है ना। तो नंबर लिस्ट को हम लगा सकते हैं ऑर्डर लिस्ट में, और अनऑर्डर के लिए हम बुलेट लिस्ट का यूज़ कर सकते हैं। मल्टी लेवल लिस्ट में देखिए पार्ट लिस्ट में, पार्ट लिस्ट में मान लीजिए हमने वन टू थ्री लिखे हैं और पार्ट टू में हमें चाहिए बेटा बुलेट्स चाहिए, तो ये आपकी ऑर्डर लिस्ट भी हो जाएगी, अनऑर्डर लिस्ट भी हो जाएगी, ठीक है। इसमें दोनों में बुलेट्स लगाए हुए हैं तो आपकी मल्टी लेवल लिस्ट में ऑर्डर भी होता है और अनऑर्डर भी होता है, ठीक है बेटा। आज हम आपका बेटा पेज नंबर फिफ्टी फाइव तक करेंगे, कल हम आपका इससे आगे करेंगे। अगर बेटा आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है बेटा। Okay, thank you, have a nice day.